नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर Anju ओझा आज आपको प्रशांत महासागर की धाराओं के बारे में बताने जा रही हूँ। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि प्रशांत महासागर की जो पहली धारा है वो है उत्तरी विषुवत रेखीय धारा। उत्तरी विषुवत रेखीय धारा अटलांटिक महासागर में भी चलती है और प्रशांत महासागर में भी चलती है। यह धारा मैक्सिको के तट से प्रारंभ होकर पश्चिम दिशा में प्रवाहित होती हुई 7500 सागरीय मील की दूरी तय करने के बाद फिलीपाइन तट तक पहुंचती है। पूर्व में कैलिफोर्निया धारा तथा दक्षिणी पूर्वी मानसून हवाओं के योग से इस धारा का आविर्भाव होता है। जैसे जैसे धारा पश्चिम की ओर अग्रसर होती है, इसमें दाहिनी ओर से कई उपशाखाएं मिलती जाती हैं और इसके जल का आयतन बढ़ता जाता है। हम देख रहे हैं यहाँ कि जैसे जैसे शाखाएं और मिलेंगी तो जल का आयतन इसका बढ़ता जाता है। बीच बीच में इसकी कई उपशाखाएं उत्तर और दक्षिण की तरफ मुड़ जाती है। फार्मोसा के पास इसकी एक शाखा उत्तर की ओर मुड़ जाती है तथा क्यूरोसिवो धारा से मिल जाती है। दक्षिणी शाखा पूर्व की ओर मुड़कर प्रति विषुवत रेखीय धारा का निर्माण करती है। उत्तरी विषुवत रेखीय धारा एक अविच्छिन्न श्रृंखला के रूप में प्रवाहित होती है। इसकी उत्तरी तथा दक्षिणी सीमा में मौसमी परिवर्तन देखने को मिलता है। इसकी दक्षिणी सीमा में 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा सर्दियों में 5 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक रहती है। इस तरह उत्तरी विषुवत रेखीय धारा सदैव विषुवत रेखा के उत्तर में प्रवाहित होती है। दूसरी धारा है दक्षिणी विषुवत रेखीय धारा। जिस तरह से अटलांटिक महासागर में दक्षिणी विषुवत रेखीय धारा बहती है, उसी तरह से प्रशांत महासागर में भी दक्षिणी विषुवत रेखीय धारा बहती है। व्यापारिक हवाओं से उत्पन्न होकर यह धारा पूर्व से पश्चिम दिशा में प्रवाहित होती है। यह धारा उत्तरी विषुवत रेखीय धारा से प्रबल होती है, क्योंकि इसका कारण होता है इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। आगे बढ़ने पर बाईं ओर कई शाखाएं इसमें आकर मिल जाती है, जिस कारण इसके जल का आयतन निरंतर बढ़ता जाता है। न्यू गायना के पास इसकी दो शाखाएं हो जाती है। उत्तरी शाखा उत्तरी न्यू गायना के उत्तर से होकर प्रति विषुवत रेखीय धारा को जन्म देती है। दक्षिणी शाखा ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी तथा उत्तरी पूर्वी तट की ओर उन्मुख होती है।
अब यहाँ हम तीसरी धारा देख रहे हैं, प्रतिविषुवत रेखीय धारा। यह प्रतिविषुवत रेखीय धारा भी पूर्व की दोनों धाराओं की तरह प्रशांत महासागर में भी चलती है और अटलांटिक महासागर में भी चलती है। उत्तरी तथा दक्षिणी विषुवत रेखीय धाराओं के मध्य पश्चिम से पूर्व दिशा में प्रवाहित होने वाली धारा को प्रतिविषुवत रेखीय धारा कहते हैं। व्यापारिक पवनों के कारण महासागर के पश्चिमी भाग में जल का संचय होने से पूर्व से पश्चिम की ओर एक सामान्य ढाल प्रवणता का निर्माण हो जाता है, जिस कारण जल एक धारा के रूप में ढाल के सहारे पूर्व दिशा की ओर प्रवाहित होने लगता है। प्रशांत महासागर में प्रतिविषुवत रेखीय धारा सर्वाधिक विकसित होती है। यह धारा पश्चिम से मिंडनाओ से पूर्व में पनामा की खाड़ी तक प्रवाहित होती है, जहां पर इसकी दो उपशाखाएं दक्षिण की ओर मुड़कर पनामा की खाड़ी में चली जाती है। नेक्स्ट धारा है क्यूरोसिवो तंत्र। इससे पहले के वीडियो में हमने बात किया कि तंत्र का मतलब होता है कि तंत्र में एक धारा नहीं, वो कई सागरीय धाराओं का मिला जुला रूप होता है। तो जिस तरह से अटलांटिक महासागर में गल्फ स्ट्रीम तंत्र के समान ही प्रशांत महासागर में भी क्यूरोसिवो तंत्र का पूर्ण विकास हुआ है। तो गल्फ स्ट्रीम तंत्र जो अटलांटिक महासागर में हमने अध्ययन किया था, उसी तरह है क्यूरोसिवो तंत्र। यह क्रम कई धाराओं से मिलकर बना है तथा इसका प्रवाह क्रम फार्मोसा से बेरिंग जलडमरू मध्य तक पाया जाता है। इसके अंतर्गत निम्न धाराएं शामिल की जाती हैं। नंबर वन है क्यूरोसिवो धारा। उत्तरी विषुवत रेखीय धारा फिलीपाइन के पास दक्षिण दिशा की ओर उन्मुख होकर क्यूरोसिवो धारा को जन्म देती है, जो कि फार्मोसा के रिव्यू तक प्रवाहित होती है। दूसरा है क्यूरोसिवो प्रसार। 35 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास क्यूरोसिवो धारा पछुआ हवा के कारण जापान तट छोड़कर पूर्व की ओर मुड़ जाती है तथा दो शाखाओं में बढ़ जाती है। नंबर वन, एक शाखा पूर्व दिशा की ओर अग्रसर होती है और दूसरी शाखा उत्तर पूर्व दिशा में। यह धारा अटलांटिक महासागर की गल्फ स्ट्रीम के समान होती है। आगे चलकर क्यूरोसिवो के साथ उत्तर से आने वाली ठंडी ओयाशिवो धारा से मिल जाती है। तीसरा है उत्तरी प्रशांत महासागरीय प्रवाह। पछुआ हवा के प्रभाव में क्यूरोसिवो पूर्व की ओर निरंतर बढ़ती जाती है तथा उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट तक पहुंचती है।
150 डिग्री पश्चिमी देशांतर के पहले ही इस धारा का प्रमुख भाग दक्षिण की ओर मुड़ जाता है और थोड़ा भाग ही अमेरिका तट तथा हवाई द्वीप के बीच प्रविष्ट हो जाता है। आगे चलने पर इनका पुनः द्विशाखन हो जाता है, यानी दो भागों में बढ़ जाती है। उत्तरी शाखा एल्यूशियन धारा के रूप में प्रवाहित होती है, जबकि दक्षिणी शाखा कैलिफोर्निया धारा को जन्म देती है। एल्यूशियन धारा की पुनः दो शाखाएं हो जाती है। एक शाखा उत्तर की ओर बेरिंग सागर तक चली जाती है, जबकि दूसरी शाखा अलास्का की खाड़ी में चली जाती है। अगली धारा है सुशीमा धारा। सुशीमा 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास क्यूरोसिवो से एक शाखा अलग होकर जापान सागर में चली जाती है, जो पश्चिमी जापान तट से प्रवाहित होती है। नेक्स्ट है प्रति क्यूरोसिवो धारा। हवाई द्वीप तथा अमेरिकी द्वीप के मध्य क्यूरोसिवो में चक्राकार रूप बन जाता है, जिस कारण इसकी दिशा पश्चिमी हो जाती है। इसे प्रति क्यूरोसिवो धारा कहते हैं। अगली धारा है ओएशिवो धारा। इसे क्यूराइल ठंडी धारा भी कहा जाता है। यह धारा बेरिंग जलडमरू मध्य से होकर दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है, जिसके द्वारा आर्कटिक सागर का ठंडा जल प्रशांत महासागर में लाया जाता है। बहुत बार पूछा जाता है कि आर्कटिक सागर का ठंडा जल प्रशांत महासागर में किस धारा के द्वारा लाया जाता है। 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास इसकी एक शाखा पूर्व की ओर मुड़ जाती है तथा एल्यूशियन एवं क्यूरोसिवो धाराओं से मिल जाती है। दूसरी शाखा दक्षिण की ओर जापान के पूर्वी तट तक प्रवाहित होती है। इसकी तुलना अटलांटिक महासागर की लैब्राडोर धारा से की जाती है। कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है कि अटलांटिक महासागर की लैब्राडोर धारा के समान प्रशांत महासागर की कौन सी धारा है, तो वो हो गई ओएशिवो धारा। जहाँ पर ओएशिवो धारा क्यूरोसिवो धारा से मिलती है, वहाँ पर कोहरा उत्पन्न होता है, जो जलयानों के लिए क्षतिकारक होता है। कोहरा उत्पन्न होने का कारण होता है एक धारा गर्म है और एक धारा ठंडी है, जिससे ताप व्यतिक्रमण के कारण कोहरे की उत्पत्ति होती है। अगली धारा है कैलिफोर्निया धारा। यह एक ठंडी धारा है जो अटलांटिक महासागर की कनारी धारा के समान है। ये भी बहुत बार पूछा जाता है कि कैलिफोर्निया धारा जो है वो अटलांटिक महासागर की कौन सी धारा के समान है, तो वो है कनारी धारा के समान। यह धारा उत्तरी प्रशांत महासागरीय धारा का ही बढ़ा हुआ भाग है।
जब व्यापारिक हवाओं के प्रभाव से अमेरिकी तट से जल हटकर उत्तरी विषुवत रेखीय धारा के रूप में पश्चिम की ओर प्रवाहित होने लगती है तो तट के पास जलाभाव की पूर्ति के लिए उत्तर से दक्षिण दिशा में कैलिफोर्निया धारा चलने लगती है। दक्षिण में पहुंचने पर व्यापारिक हवाओं के कारण यह पश्चिम दिशा की ओर मुड़कर उत्तरी विषुवत रेखीय धारा से मिल जाती है। अगली धारा है पीरू धारा। दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तट के सहारे दक्षिण से उत्तर दिशा में प्रवाहित होने वाली ठंडी धारा को पीरू धारा या हम्बोल्ट धारा कहते हैं। तो इसमें कंपटीशन एग्जाम में जब पूछा जाता है तो कई बार पीरू धारा और कई बार हम्बोल्ट धारा के नाम से पूछा जाता है। तट के पास इसे पीरू तटीय धारा तथा तट से दूर पीरू महासागरीय धारा कहते हैं। इस धारा की चौड़ाई में विस्तार बहुत अधिक और इसका तापमान और लवणता दोनों कम होती है। अगली धारा है अल नीनो तथा ला नीना धारा। अल नीनो धारा को विपरीत धारा के नाम से जाना जाता है, जो दक्षिण अमेरिका के पेरू तट के पश्चिम में तट से 180 किलोमीटर की दूरी पर उत्तर से दक्षिण दिशा में प्रवाहित होती है। इसका विस्तार तीन डिग्री दक्षिणी अक्षांश से 18 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक रहता है। तो कई बार कंपटीशन एग्जाम में इसका जो विस्तार है, अक्षांशीय विस्तार, ये भी पूछा जाता है। पेरू तट के पास पेरू की ठंडी जलधारा दक्षिण से उत्तर दिशा में चलती है तथा पेरू का सागर तटीय भाग रेगिस्तानी है। शरद काल में विषुवत रेखीय विपरीत धारा दक्षिण की ओर खिसक जाती है तथा अल नीनो को जन्म देती है। इस धारा के कारण पेरू तट का तापमान सामान्य से अधिक हो जाता है। तो बहुत बार पूछा जाता है कि पेरू तट का तापमान सामान्य से अधिक किस धारा के कारण होता है, तो वो होता है अल नीनो धारा के कारण। अल नीनो गर्म धारा है जिसके आगमन पर सागरीय जल का तापमान सामान्य से तीन से चार डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है। वर्तमान समय में अल नीनो को एक मौसमी घटना के रूप में लिया जाता है। अल नीनो को यीशु शिशु तथा ला नीना को अल नीनो की छोटी बहन के रूप में मान्यता दी गई है। अल नीनो का संबंध पूर्वी प्रशांत महासागरीय जल के तापमान में वृद्धि तथा ला नीनो का पश्चिमी प्रशांत महासागर के उष्मन से जोड़ा गया है। अल नीनो के प्रबल होने से पेरू तट पर सामान्य से बहुत अधिक वर्षा होती है, जिस कारण सागरीय तटीय भाग हरे हो जाते हैं। इस धारा के सक्रिय होने पर पेरू तट के पास ठंडी जल राशि गर्म हो जाती है तथा वर्ष के प्रथमार्ध के प्रारंभिक महीनों में अत्यधिक वृष्टि होती है।
अल नीनो के कारण पेरू तट के स्थलीय भागों तथा सागरीय भागों के विपरीत प्रभाव पड़ता है। अत्यधिक वृष्टि के कारण तटीय रेगिस्तानी स्थलीय भाग हरे भरे हो जाते हैं। कपास, नारियल तथा केला की खेती होने लगती है, परंतु सागरीय भाग पर जैविक सर्वनाश हो जाता है। अल नीनो के सक्रिय होने पर यह प्रक्रिया बंद हो जाती है, जिस कारण पोषक तत्वों के अभाव के कारण प्राथमिक उत्पादक जैसे कि हरे पौधे और प्लैंकटन्स के अधिक कम हो जाने के कारण सागरीय आहार श्रृंखला भंग हो जाती है। परिणाम स्वरूप सागरीय जीव खासकर मछलियाँ या तो मर जाती है या अन्यत्र पलायन कर जाती है। जिस वर्ष अल नीनो प्रबल होती है उस साल पूर्वी प्रशांत महासागर के पूर्वी उष्णकटिबंधीय भाग में जलवृष्टि में औसत से चार से छः गुनी वृद्धि हो जाती है, जबकि पश्चिमी प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में सूखे की स्थिति हो जाती है, जिस कारण इंडोनेशिया, भारत, बांग्लादेश आदि सूखे की चपेट में आ जाते हैं। तो हमने कई बार देखा है कि इंडोनेशिया, भारत, बांग्लादेश आदि में सूखे की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, तो उसका कारण अल नीनो और को माना गया है। ला नीना भी एक प्रतिसागरीय धारा है। इसका आविर्भाव पश्चिमी प्रशांत महासागर में उस समय होता है जबकि पूर्वी प्रशांत महासागर में अल नीनो का प्रभाव समाप्त होता है। तो जब अल नीनो का प्रभाव समाप्त होगा तब ला नीना का प्रभाव स्टार्ट होगा। वैज्ञानिकों का मानना है कि पश्चिमी प्रशांत महासागर में अल नीनो द्वारा जनित अति सूखे की स्थिति को ला नीना बदल देती है तथा आर्द्र मौसम को जन्म देती है। ला नीना के आविर्भाव के साथ पश्चिमी प्रशांत महासागर के उष्णकटिबंधीय भाग में तापमान में वृद्धि होने से वाष्पीकरण अधिक होने से इंडोनेशिया एवं समीपवर्ती भागों में सामान्य से अधिक जल वर्षा होती है। अल नीनो तथा दक्षिणी दोलन एक दूसरे से संबंधित बताए गए हैं, अतः इन्हें सम्मिलित रूप से इंसो कहा जाता है। इंसो क्या है, ये भी कई बार कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। जलवायु विज्ञानी इंसो को भूमंडलीय प्राकृतिक तथा विनाश का पर्याप्त मानते हैं। यहाँ हम इस स्लाइड पे देख पा रहे हैं कि प्रशांत महासागर की मुख्य मुख्य धाराओं के बारे में दर्शाया गया है, जिसमें पेरू धारा, उत्तरी अटलांटिक, उत्तरी प्रशांत महासागरीय प्रवाह और कई तरह की धाराओं के बारे में इसमें बताया गया है।
अब है पूर्वी ऑस्ट्रेलिया धारा। दक्षिणी विषुवतरेखीय धारा जब ऑस्ट्रेलिया के तट के पास पहुंचकर विभाजित हो जाती है तो उसकी दक्षिणी शाखा ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के सहारे दक्षिण दिशा में बहने लगती है, जिस कारण न्यूजीलैंड इस धारा द्वारा घिर जाता है। यह एक स्थायी एवं गर्म धारा है। अगली धारा है पछुआ पवन प्रवाह। अटलांटिक महासागर के समान ही प्रशांत महासागर में भी पछुआ हवा के प्रभाव से 40 से 45 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के पास एक प्रबल धारा पश्चिम से पूर्व दिशा में तस्मानिया तथा दक्षिणी अमेरिकी तट के मध्य प्रवाहित होती है। अत्यधिक जल विस्तार तथा गरजती चालीसा के कारण यह एक प्रबल धारा है जो तीव्र गति से आगे बढ़ती है। सुदूर पूर्व में जाने पर 45 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के पास इसकी दो शाखाएं हो जाती है। एक शाखा हॉर्न अंतरीप से होकर अटलांटिक महासागर में चली जाती है और दूसरी शाखा उत्तर की ओर मुड़कर पीरू धारा से मिल जाती है। इसी के साथ ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। अंत में आप सभी का धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।